इस लोग दीज रेश्पी में आप से भीगा बहुत स्वागत थे मेरा नाम है किरन तो फ्रेंट्स आज में गेहूं के आटे और आलु को मिक्स करके बहुत ही ज्यादा स्वादिश्ट पापड बनाने जारे हूं देखें सूखने के बाद बहुत ही ज्यादा अच्छे हो जाते हैं यह बिल्कुल नए पापड की रेस्पी है आप इसे बनाकर ज्यू ट्राइक कीजिए का फ्रेंट्स आपको बहुत ज्यादा अच्छे लगेंगे और देखी बहुत जल्दी आसानी से टूट जाते हैं और खाने में बहुत ज्यादा टेश्टी होते हैं इसे छो पापर को मैंने अधरक और लहसुन के फ्लेबर वाला बनाया तो यह मैंने मिर्चली है और यह कुछ लिकल लहसुन की है और थोड़ा सा अधरा के इसे में च्छे टुकलों में कट कर लिया है अब चलिए इसे में जार में डाल करके और इसका एक फान पेष्ट तैयार कर ले और इसका फान पेष्ट तैयार करेंगे तो friends बहुत ही असानी से पापर बन जाते हैं और बहुत अच्छे इसमें फ्लेबर आता है तो देखी इस तरह से मैंने इसे पीस लिया है और बहुत अच्छे इसका पेष्ट तैयार हुआ है अब चलिए हम पापर का बिटर तैयार क तो मैंने एक छोटी कटोरी के करीब आटर लिया है, तो बस उसी कटोरी में मेजरमेंट करके हम 11-12 कटोरी हम इसमें पानी अट करेंगे, तो अभी मैंने इसमें 3-4 कटोरी पानी डाला है, अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते ताकि इसमें कोई भी गुठली ना रहे, तो शुरू में हम थोड़ा सा कम पानी इसमें डालेंगे, उसके बाद इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे, ताकि इसमें एक भी गुठली न रहे आप उसके बाद चलिए इसमें हम आलू का पेश्ट डाल देते हैं और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं तो यदि आप सही मेजरमेंट करके पापर बनाएंगे तो आपके पापर बहुत ही अच्छे बनते हैं तो बस इस तर और पानी डाल देती हूं तो टोटल मैंने इसमें 11-12 खटोर के करीम मैंने इसमें पानी डाला है तो चलिए अवी से हम डाल करके और अच्छी तरह से अमिक्स कर देते हैं तो बहुत ही जल्दी ये पापर बन जाते हैं बस आप सही तरीके से बनाएंगे तो आपके पापर बिल्कुल भी नहीं बिगड़ेंगे और बहुत ही अच्छे बनेंगे अब चलिए मैंने इसमें हलके फुल की कुछ समानेट किये हैं जैसे मैंने इसमें थोड़ा सा जीर डाया है जीरे का फ्लिवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है आप इसमें अजवाइन का भी इस्तमा कि आप चलाब किया है बस थोड़ा साम इसमें डाल देंगे तो बहुत अच्छे तरह से मिक्स कर देते हैं तो देखे फ्रेंट्स बहुत यच्छा हमारा बेटर बनकर तयार हुआ है मतलब हमें जादा ना गाढ़ा और पतला बेटर चाहिए तो फ्रेंट्स यदि आप सही बे तो आपके पापर बहुत यच्छे बनेंगे और जब हम इसे पकाएंगे तो हमारा बेटर अपने आप गाढ़ा हो जाएगा अम मैंने इसमें एक कटोरी करीब पानी और डाल दिया है तो टोटल इसमें 11-12 कटोरी करीब मैंने इसमें पानी डाला है तो देखे फ्रेंड्स हमे को मैं इसे गेस को उपर रख देती हूँ और मैंने मीडियम फ्लीम पर रखा हे तो प्रेंड्स बस आप एक ही बात का द्यान रकिएं कि हमें इसे एक ही रावन में लगतार चलाते खुए घुमाना है हमें हाथों को बिलकुल भी नहीं रोकना है यदि हम हाथों को रोक दें तो देखे फ्रेंट्स बहुत यच्छ आपके पापड बनेंगे यदि आप इस तरह से पापड बनाएंगे तो आपके पापड बिलकुल भी नहीं ब्यूरेंगे और बस दस से बारा मिनुट ही लगता है इसे बनने में तो देखे फ्रेंट्स चलाते चलाते बेटर कितना ही लाना है और हमारा पापड का बेटर बनकर तयार हो जाएगा तो बस थोड़ा सा इसे और चलानी की जरूरत है इसके बाद आप अपने हाथों को थोड़ा सा आराम दे सकते हैं क्योंकि आपके पापड नहीं भीड़ेंगे तो देखे फ्रेंट्स यह देखे बहुत अच् देने की कुछ पत्मियां भी करूंगी बेटर हलका ठंडा हो चुका है अब चलिए इसमें में अट्धी डाल देती हूं इसे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है पापड में और इसे भी डाल करके अच्छी तरह से अब चला देती आँ अब चलिए इसे हम धूप में जा करक से हम थोड़ा थोड़ा बेटर इस तरह से डालते जाएंगे और हलका हलका इसको राउंड करके घुमा देंगे तो देखिए फ्रेंड्स बहुत ही असानी से पापर बन जाते हैं और हमें ज्यादा पतला इसे नहीं करना है यह हलके मोटे ही रहें क्योंकि सुखने यह अपने पतले हो जाते हैं और बहुत अच्छे बनते हैं तो आप इस तरह से जरूर बनाकर ट्राइक कीजिएगा फ्रेंड्स आपके पापर बहुत ही अच्छे बनेंगे और बिल्कुल आलो चिप्स के जैसे ही इसमें स्वाधा आता है बहुत ही ज्यादा स्वाधिश्ट पापर ब पेनेंगे तो बस तीन चार घंट में ही आपके पापर सुख जाएंगे तो देखिए फ्रेंड्स एक तरफ से पापर अच्छे तरह से सुख चुके हैं चरी से हम पलटा देते हैं और दूसरी तरफ भी थोड़ा सा शुखा लेते हैं तो बहुत अच्छे पापर बनते हैं और बहुत ही पतले पतले देखिए पापड़ बने हैं तो फ्रेंस आपको मेरी रेस्पी कैसी लगी है कमेंट करके जरूर बताईएगा हमेशा हासते रहें मुस्क्राते रहें जल्द मिलती हूं मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय